दोस्तों, जिस तरह 2021 में Shiba Inu ने अपने इन्वेस्टर्स को अच्छा खासा प्रॉफिट दिया था, वैसे ही साल 2022 में भी इन्वेस्टर्स को Shiba Inu से काफी ज्यादा उम्मीदें थी। लेकिन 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 पिछले साल एक के बाद एक हुए स्कैम की वजह से मार्केट पूरी तरह से धराशायी रहा और उसकी वजह से क्रिप्टो करेंसी भी रन नहीं कर पाई, जिसके अंदर काफी पोटेंशियल थी। Shiba Inu ही उन्हीं क्रिप्टो करेंसी में शामिल थी जिससे लोगों को काफी उम्मीदें थी। लेकिन पिछले साल ट्रेडर्स ने तो Shiba Inu में अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया, लेकिन जो लोग इसको होल्ड करके बैठे थे उनके लिए कोई खास रिटर्न देखने को नहीं मिला। लेकिन इस बीच इस साल शुरू होते ही Shiba Inu की तरफ से एक के बाद एक पॉजिटिव खबरें आना शुरू हो गई हैं। अब क्या है वो पॉजिटिव न्यूज और Shiba Inu का नेक्स्ट मूव क्या होगा, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है the financial advisor. दोस्तों, साल के शुरू होते ही सबसे पहले खबर आई Shiba Inu की बर्निंग को लेके। कल के दिन 2 जनवरी को Shiba Inu की एक अच्छी खासी बर्निंग को कंप्लीट किया गया, जिसमें न्यू ईयर इवेंट के चलते कम्युनिटी के द्वारा लगभग 200 मिलियन Shiba Inu को बर्न किया गया। अगर पिछले साल की बात की जाए तो सन 2022 के लास्ट तक आते आते इसकी बर्निंग स्पीड लगभग 13,000% बढ़ गई है, जिसके अंदर करीबन तिरासी बिलियन टोकन्स को बर्न किया गया था, जो Shiba Inu के फंडामेंटल्स के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। सच यही है दोस्तों कि अगर मार्केट ने साथ दिया तो शायद Shiba Inu अभी एक पैसे पे आ सकता था, लेकिन लगातार हुई पैनिक सेलिंग और बढ़ते हुए फियर इंडेक्स की वजह से Shiba Inu को भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। शिबा अपनी कम्युनिटी की वजह से इतना स्ट्रांग है और आप इस बात का अंदाजा ऐसे लगा सकते हैं कि ये उन चुनिंदा टोकन्स में से एक है जिनका प्राइस एक रुपए से कम होने के बावजूद भी ट्रेडिंग के लिहाज से एक अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट करता है। फिलहाल इसके सर्कुलेशन में 560 ट्रिलियन टोकन्स मौजूद है, जो अभी भी एक बहुत बड़ा नंबर है, इसीलिए उसका प्राइस बताने लायक नहीं है। लेकिन पिछले 24 घंटे की बात की जाए तो इसमें कल की बर्निंग के बाद प्राइस करीबन 2% बढ़ा है। वहीं अब Shibarium के आने की बात हो रही है, जिसकी वजह से काफी बड़ी संख्या में Shiba Inu का डिस्ट्रीब्यूशन रिफ्लेक्ट होगा और इससे शिबा के प्राइस में उछाल देखने को मिलेगा। इस खबर की पुष्टि सतोशी कुसमा के इन comment से पता चलता है, जिसमें वो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि Shibarium अपने छाप छोड़ने के लिए तैयार है और इस वक्त उसको उसी तरह डेवलपिंग जोन में रखकर काम किया जा रहा है जैसे किसी कार को पॉलिश करने के बाद उसके ऑनर्स तक पहुंचाया जाता है। इसलिए बस थोड़ा इंतजार करना है और इंतजार खत्म होते ही हमको Shiba Inu में रैली देखने को मिलेगी ही मिलेगी। इसी बीच एक बात क्लियर है कि जिस तरह Binance में ट्रेड करने के लिए जब हम BNB का पेयर यूज करते हैं तो Binance हमें उसके लिए कुछ ना कुछ डिस्काउंट देता है। तो इसी तरह अनुमान ये भी है कि इसी तरह बाकी एक्सचेंज की तरह जब Shibarium पर ट्रेडिंग शुरू होगी तो वहां भी शिबा के पेयर में ट्रेडिंग के ऑप्शन सामने आएंगे, जिसमें लोगों को वैरायटी ऑफ पेयर्स भी देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ में डिस्काउंट भी मिलेगा, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा शिबा इनु के पेयर में ट्रेड कर सकें और उसकी बाइंग कैपेसिटी को बढ़ा सकें। खैर, ये जब होगा तब हम आपको अपडेट कर देंगे, जैसे हम आपको यूट्यूब से पहले ही आपको टेलीग्राम पर हर तरीके की अपडेट देते रहते हैं। इसलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आपको क्रिप्टो की अपडेट और डेली फ्री ट्रेडिंग सिग्नल्स की मदद से एक खुद को अपडेट भी कर सकें और एक डेली इनकम भी जनरेट कर सकें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों, जैसे अभी कुछ दिनों पहले पाई के स्कैम की खबर आई थी, ठीक वैसे ही Shibarium के लॉन्च से पहले एक अफवाह और उड़ाई जा रही है कि 6 जनवरी को Shibarium के बीटा वर्जन पब्लिक के लिए ओपन किया जा रहा है। लेकिन हम आपको बता दें कि अभी तक शिबा इनु के डेवलपर्स या मैनेजमेंट टीम से कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिली है और ये अभी सिर्फ एक अफवाह है। लेकिन अगर ऐसा सच में हुआ तो हम आपको इस बारे में टेलीग्राम पर अपडेट कर देंगे ताकि आप समय रहते शिबा इनु के ट्रेड में प्रॉफिट बना सकें। अब जब प्रॉफिट की खबर हो तो बड़ी-बड़ी क्रिप्टो वेल्स शिबा इनु से भला कैसे दूर रह पाएंगी, है ना? और यही वजह है कि पिछले दो हफ्ते में इथेरियम की वेल्स शिबा इनु में इंटरेस्ट लेते हुए नजर आ रही है और उसमें अभी एक अच्छी खासी बाइंग बना चुकी है। हालांकि ये खबर इन्वेस्टर्स के लिहाज से तो अच्छी है, लेकिन जहां तक वेल्स की बात है वो कभी भी अपनी होल्डिंग इसमें बनाकर इसमें प्राइस को सडन पंप और डंप भी कर सकते हैं ताकि छोटे इन्वेस्टर्स का पैसा मारा जा सके। और इसीलिए याद रखिएगा जो मैं आपसे हमेशा कहता हूं, क्रिप्टो आपको रातों रात अमीर बनाने का कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन हां, अगर आप सही समय पर सही स्टेप लेकर आगे बढ़ेंगे तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन आप सही स्टेप उठाएंगे कैसे, सवाल तो यही है। उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी सही अपडेट और सही समय पर मिलने वाली अपडेट, जिसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। और इसी बीच अगर आप पाई को माइन कर रहे हैं और उसकी केवाईसी नहीं कर पा रहे हैं तो ऊपर आ रहे आई बटन पर क्लिक करके आप अपनी केवाईसी की समस्या को स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को देखकर सॉल्व कर सकते हैं। वहीं फॉरेन अपडेट और फ्री ट्रेडिंग सिग्नल्स के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूलें। बाकी किसी अन्य सहायता और शिकायत के लिए आप हमें Instagram पर डीएम कर सकते हैं। अब मिलते हैं आपसे अगली ऐसी ही बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और जारी रखिए अपनी फाइनेंशियल ग्रोथ।